जिन्हें शास्त्रीय संगित पसंद था 10 प्रतिशत ऐसे लोग थे जिन्हें शास्त्रीय संगित पसंद था और 30 प्रतिशत कैसे लोग थे जिन्हें लोग गीत पसंद थे जो एक आपकी स्टेट के हर एक राज्य के अपने अपने गीत होते हैं जिने हम लोगईत कहते हैं तो वो उन्हें लोगईत पसंद है तो अब जो सर्वे का परिणाम है उसको हमने इस तरीके से दर्शा दिया कि चप से ज़्यादा देखिया आप लोगों को मनोरंजग संगीत पसंद है फिर 20 प्रतिशत को उप शास्त्री है दस को शास्त्री है और 30 प्रतिशत लोगों को लोग संगीत पसंद है अब प्रश्ण क्या है पहला हमारा प्रश्ण हमारा पहला प्रश्ण यहाँ पर यह कह रहा है कि यदि 20 व्यक्ति शास्त्रिय संगीत पसंद करते हैं प्रश्ण कह रहा है कि यदि 20 व्यक्ति शास्त्रिय संगीत पसंद करते हैं तो कुल कितने लोगों का सर्वे ये किया गया था तो कुल कितने व्यक्तियों का सर्वे किया गया इसने कहा कि यहां ये 20 प्रतिशाद 10 प्रतिशादी आलग बात है कुल एक्जेक्ट उसने एक बता दिया कि 20 लोग ऐसे हैं जिने शास्त्रिय संगीत पसंद है तो बताईए ये कुल कितने लोगों का सर्वे हुआ था चलिए हम देखते हैं शास्त्रिय संगीत कितने लोगों को पसंद है या हम कह सकते हैं कि एक प्रतिशत दर्शात आए, 20 बटे 10 लोग, अगर 10 प्रतिशत का मतलब है 20 लोग, तो एक प्रतिशत का मतलब हुआ 20 बटे 10 लोग, अब आपको क्या निकालना है कि कितने व्यक्ती, यानि कि आपको तो इस पूरे इस चित्र में कितने व्यक्ती है, 40 और 20, 60, 60 और 10, 70, 70 और 300, पूरे 100 प्रतिशत लोगों का दिखा रहा है कि कितने लोग वो एक्च्वल में थे, तो जब एक प्रतिशन का मतलब है 20 बटे 10, तो 100 पर्सेंट यानि कि 100 प्रतिशत का मतलब होगा, 20 बटे 10 गुना 100, यानि कि 200 लोग, तो हमारा उत्तर हुआ कि यहाँ पे कुल 200 लोगों का सर्वे किया गया था, सबसे पहले उसने आपको एक प्रश्न दिया, प्रश्न में उसने आपको अलग-अलग डेटा, उसने दिया है कि इतने लोगों को तो इतने प्रतिशत लोगों को ये संगीत पसंद है, प्रेश ने दिया कि 20 लोग हैं ऐसे जिने शास्त्री संगीत पसंद है आपने दोनों तरफ दिखा एक तरफ बोल रहा था 20 लोगों को पसंद है एक तरफ करिया 10 प्रतिशत लोगों को पसंद है मतलब दोनों एक ही चीज है तो हमने लिख दिया कि 10 प्रतिशत यानि की 20 लोग, फिर एक प्रतिशत यानि की 20 बटे 10 लोग, तो 100 प्रतिशत मतलब कितने, 20 बटे 10 गुणा 100 यानि की 200 लोग, तो ये जो सर्वे किया गया था, ये कुल 200 लोगों का सर्वे किया गया था, अब इसमें एक और प्रश्न बनता है